Hello friends kaise ho aap sabhi? उम्मीद करता हूँ आप सभी मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में जो हमारे Amit bhaiya हैं, उन्होंने एक पूरी 52 सीटर बस को मिट्टी के अंदर जिंदा दफन कर दिया। जिंदा कहने का मतलब है कि वो जो बस थी वो वर्किंग कंडीशन में थे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को प्लीज Subscribe कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो बिना Like किए मत जाइएगा। तो चलिए वीडियो में मिलते हैं वीडियो में। तो गाइस आ चुके हैं हम अपने फील्ड पे और अब बिल्कुल श्री गणेश हो चुका है और आप थोड़ा पहले म्यूजिक का एंजॉय लीजिए, उसके बाद हम देख लीजिए यही वो बस है जिसका आज अंतिम दिन है। <laughs> मतलब अंतिम दिन या अंतिम दिन ही बोल सकते हैं। अंतिम दिन ही क्यों बोल रहा हूं मैं, अंतिम कुछ घंटे बाकी हैं। और ये हमारे Amit bhaiya उतर चुके हैं। अरे भैया आराम से उतरो, नहीं तो पैर मुड़ गया ना तो वीडियो छोड़ के पहले आपको वहां ले जाना पड़ेगा डॉक्टर के यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ा मिट्टी उट्टी देख के कूदना चाहिए ना कि नीचे क्या है। भैया उतरे, गेट खोला, खट्ट से नीचे उतर गए एकदम से। और ये देखिए जो कि एक फुल साइज की बस है, ये छोटी मिनी बस नहीं है ब्रो, ओ दोस्तों, ये फुल साइज की 52 सीटर बस है। इसको दफन करना अपने आप में भी एक बहुत बड़ा टास्क है। तो जेसीबी लगता है जेसीबी का काम खत्म हो गया है। ओ बाबा जी आपका काम खत्म हो गया है तो आप थोड़ा आगे बढ़ जाइए। अब अब कौन आएगा इसको, कौन उठा पाएगा? सीधा कुदा देंगे टार्जन की तरह। टार्जन ये जैसे पहाड़ में कूदी थी लास्ट में वो, वैसे लगता है इसको भी कुदा देंगे, है कि नहीं? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली, क्योंकि हम भी देखना चाहते हैं कि भाई ये कोई साइकिल नहीं है, कोई बाइक नहीं है, कोई कार नहीं है, या कोई छोटा मोटा टेम्पू नहीं है जो ज़मीन के अंदर इसको दफना दे। भाई ये पूरी एक फुल साइज की बस है जिसको देखना भी इंटरेस्टिंग हुआ कि एक मतलब कैसे और मतलब दफन कर पाएंगे भैया इसको, कि जे क्रेन आएगी मुझे लग रहा है उठाने के लिए वही आएगी और भैया बता रहे हैं कि इसको कब निकालना है, ये सारा कुछ आप पे डिपेंड करता है। जी हाँ गाइस, ये सारा कुछ आप पे ही डिपेंड करता है कि आप इसको एक दिन में निकलवा पाए, दो दिन में या एक साल में। भैया का 20 मिलियन पूरा करा देंगे तो भैया इसको तुरंत निकलवा देंगे, और भैया का 20 मिलियन आप तुरंत पूरा तो करा ही दीजिएगा, ताकि वो नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे इसके निकालने वाली, उस पर मैं कॉमेडी कमेंट्री कर पाऊंगा, है कि नहीं। तो भैया की तुरंत वीडियो बना दीजिए भाई। और हाँ सही बात है भैया, पेंटिंग वेंटिंग कराने कोई फायदा तो था नहीं, क्योंकि इसको ही पता, बस को ही पता आज मेरा अंतिम दिन है, इसके बाद मैं सीधा ऊपर कंफर्म टिकट बनेगा, नो वेटिंग, नो कोई जो रिजर्वेशन कुछ भी होता है कोई नहीं भैया, सीधा कंफर्म टिकट ठप्पा लग जाएगा, सीधा ऊपर जाने का, है कि नहीं। और बस सब कुछ समय में ही इसका जो लगता है कहाँ जाएगी, ऊपर जाएगी कि बाहर जाएगी। हाँ भाई, बस की हालत तो देख के लग रहा है कि हाँ टाटा की बस है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा स्थिति खराब चल रही है इसकी। और ये प्रचार आ गया भाई, लगता है हम तो हम कुछ बोल नहीं सकते, इसको करना पड़ेगा कट, कोशिश करना उसको काटने की। सो गाइस ये देख सकते हैं बस को आखिरी बार इसके गांव में टहलाया जा रहा है कि भैया आप, ये हमारा गांव है, ये हमारी गांव की सड़कें हैं, ये हमारे गांव के कुछ लोग हैं जिनको आप आखिरी बार देख लीजिए, क्योंकि उनको खुद नहीं पता इस बस को कि ये आखिरी बार जब निकलेगी वो सुरक्षित रहेगी या ऐ टेढ़ी हो जाएगी, कुछ नहीं पता। तो भैया थोड़ा आप नचा दो उसको, एक नंबर लगा के कुदा दो बिल्कुल, अब भगाओ अस्सी की रफ्तार में, क्या धीरे धीरे ये, अरे हमको भी आता है दिना दिंदा दिना दिंदा, तुमको ही नहीं आता, हम भी प्रो डांसर थे, मतलब हैं अभी भी हैं। और स्टीयरिंग देखो भाई, बहुत बड़ा स्टीयरिंग है इसका तो, ओ भाई पूरी मतलब रोड को लेके चल रही है। हाँ देख लिया, हाय हाय हाय, देख लिया, देख लिया, bye bye tata see you पापा, हो लगनिया। भाई टाटा का ब्रांड, टाटा का लोहा है, ये भी देखने वाली बात है कि देखते हैं टाटा का लोहा झेल पाता है कि नहीं झेल पाता है कि नहीं। अपने भारत में बहुत फेमस है टाटा का लोहा, सॉरी माफ कीजिएगा टाटा जी का ऐसा नाम नहीं है, श्री रतन टाटा जी है ना।
और ये भाई सॉकर आ गया, सॉकर नहीं ब्रेकर आ गया था, देसी ब्रेकर। और ये भाई बस तो पूरी सही में बहुत ही मतलब बड़ी बस है ये, इसको दफन करना भी अपने आप में टास्क होगा। कहाँ भैया? अरे एक नंबर ला, ये घुमा के स्टाइल देखा, एक बार में पूरी बस घुमा दी भैया ने। और ये लगता है जेसीबी का काम पूरा हो गया है। बस कहाँ गई? बस कहाँ गई भैया? कहाँ गई? हाँ वो खड़ी। अच्छा क्रेन भी आ गई, हाँ क्रेन से उठाएँगे क्योंकि जेसीबी का काम तो सिर्फ गड्ढा खोदना, गड्ढा खोद दिया गया है। जेसीबी आ चुकी है, अब इसको ऐसे उठाएगी, ऐसे ले जाएगी और ऐसे दही देगी, है ना। तो भाई जेसीबी के लिए, ओ सॉरी क्रेन के लिए भी आसान नहीं होगा क्योंकि ये मैंने आपको बताया था कोई बाइक नहीं है, कोई साइकिल नहीं है। अरे भैया क्या चाह रहे हो, मतलब क्या दिखा रहे हो क्या? अरे नीचे उतर जाओ, नीचे, हाँ नीचे उतर जाओ, नीचे उतर जाओ भाई, क्यों कर रहे हो ऐसा, क्यों कर रहे हो? उनका काम करने दो, परेशान को क्यों कर रहे हो? और ये अरे भाई देख के ये पहाड़ की पेंदी इसको कहाँ रखेंगे ले जाके, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। ये घुसेगी अंदर कि नहीं घुसेगी ठीक से नहीं। मगर भैया की क्रेजी, अरे जैसे गांव में वो छोटे बच्चे नहीं चढ़ लेते गांव वो गाड़ी के पीछे और पहुंच जाते बाजार तक फ्री में, या कहीं बीच में उसको देख लेता है ड्राइवर तब उनको उतार देता है, वैसे ही बिल्कुल भैया बिल्कुल वैसे ही लग रहे हो, हाँ बिल्कुल वैसे ही। अरे देखो पीछे दो लोग लुटके हुए हैं, कहीं पहले वही ना गिर जाए पहले। हाँ वो देखो पीछे, अच्छा साइड बता रहे हैं कि और ले जाओ। मुझे लगा कि वाला फील ले रहे जैसे गांव में बच्चे चढ़ जाते हैं छोटे छोटे। और यहाँ इसको बिल्कुल गड्ढे के किनारे खड़ी कर दिया गया है, यहाँ से उठा करके वहाँ उस पर रख दिया जाएगा। बस सब देख लो, ये गड्ढा आपके लिए खोद दिया गया है, है कि नहीं भाई? इसको भी बता दिया जाए कि ठीक से बता दें इसको कि ये गड्ढा जो है इन्हीं के लिए खुदाया गया है। ऐसा ना सोचे कि बस ऐसे ही खोद के हमको लाके खड़ा कर दिया। और ये आखिरी बार भैया इस बस से उतर गए। और चाबी क्या करोगे, फेंकोगे? फेंक तो क्या ही फर्क पड़ता है, नहीं नहीं रहन दो, कभी जब निकालोगे क्या पता झेल जाए, इतनी जो मट्टी की वो होती है, आ, नमी जो होती है झेल जाए बस और चल जाए, है ना। तो फेंकना नहीं चाहिए। और हाँ आखिरी बार दिखा दो, क्या बता रहे हो भैया? अच्छा कंडीशन दिखा रहे हो आप, हाँ दिखाओ दिखाओ। हमको लगा एक डायलॉग बोलना पड़ेगा, कहना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहते हो, लेकिन मेरे को पहले समझ में आ गया कि भैया थोड़ा सी कंडीशन के बारे में दिखा रहे हैं। सीट वीट हाँ बहुत दिन से खड़ी हुई थी तो मुझे लग रहा है गंदी है, गंदी क्या गंदी है, लेकिन ऊपर की छत तो भाई बिल्कुल सही लग रही है, सही भी है क्योंकि ये टाटा का लोहा जी है ना, टाटा का लोहा है तो छत तो सही रहेगी। और सीट की कंडीशन भी बहुत सही है, बस थोड़ी धूल लग गई है तो उतना तो चलता है भाई, पुरानी बस थी। और ये फाइनली इसको टांगने के लिए, टंगने के लिए तैयार हो चुकी है बस भी। और भाई थोड़ा दुख हो रहा है यार कि इतनी बड़ी बस है, किसी के पास इतना पैसा भी नहीं होता कि पुरानी बस भी खरीद पाए, और भैया के पास इतना पैसा है कि पुरानी बस खरीद के अपने जो सब्सक्राइबर उनके कहने पे इतनी बड़ी बस को वो मिट्टी के अंदर दफना रहे हैं, है ना।
तो ये सब भाई सब्सक्राइबर्स जो मांगते हैं वो देना पड़ता है। और ये फाइनली ऊपर से व्यू देख लीजिए, थोड़ा गड्ढे का कुछ इस प्रकार से है ही, जो कि बहुत मस्त लग रहा है। मतलब गड्ढा छोटा लग रहा है, गड्ढे में चली जाएगी नहीं, मुझे लग रहा होगा, लेकिन लग रहा है चली जाएगी। और हाँ पट्टा लगा दिया गया है और पट्टे से अभी इसको लटका दिया जाएगा। क्या बता रहे भैया, सेंटर ऑफ मास? हाँ नहीं नहीं आप ठीक लगा दिए हो गए। हाँ अरे हो जाएगा सब बढ़िया हो जाएगा, ठीक से लगाना, इधर उधर हो गया ना भैया तो सबसे पहले आप जाओगे उसमें, ठीक है। जो बड़ा रिस्क ले रहे हो, अकेले खड़े हो गए जा करके। हाँ आराम से, बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं भैया, आराम से, हाँ बिल्कुल आराम से, जल्दीबाजी नहीं। सेंटर ऑफ मास थोड़ा सा चेक कर लो इसी बहाने जल्दी से, उसके बाद उठा के इसमें डाल देना, है कि नहीं। ओ भाई, अरे भाई पूरी बस हवा में हो गई। अरे बाबा, अरे बाबा, मजा आ गया भाई, मजा आ गया देख करके, मजा आ गया। पूरी बस हवा में है, देख लो भाई, आप भी देख लो यार, भाई मजा आ गया देख करके तो यार। ओहो गाइस, इतना अच्छा सीन देख करके आप भी जल्दी से मेरे चैनल को प्लीज Subscribe कर दीजिए, कंजूसी मत कीजिए, आगे बहुत ही तगड़ा सीन आने वाला है, तो जल्दी से जल्दी आप मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और Like कर दीजिए, क्योंकि आगे आपको फिर टाइम नहीं मिलेगा, आप भूल जाओगे इतना अच्छा सीन देख करके। तो इसलिए मैं आपसे प्लीज़ बोल रहा हूँ, अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है और वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए। और ये फाइनली देख लीजिएगा, इस पूरी बस, पूरे कितने चार टायर पीछे हैं, दो टायर, मतलब पूरे छह के छह टायर हवा में झूल रहे हैं और खुद बस भी हवा में झूल रही है। और फाइनली देख सकते हैं ये पूरी की पूरी बस जा रही है गड्ढे के अंदर, समाने वाली है कुछ ही समय में। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। मुझे एक, एक चीज़ आपसे पूछनी है, हाँ इधर थोड़ा इधर देखिए, आपसे एक चीज़ पूछनी है कि अगर इस बस को अभी बेचा जाए तो कितने में बिक जाएगी, आप कमेंट करके वो ज़रूर बताइएगा, है ना, कि अगर इस बस को अब बेचा जाए मार्केट में, मतलब गड्ढे नहीं, अभी जैसी स्थिति में है इस स्थिति में बेचा जाएगा तो इसका क्या प्राइस रेट लगेगा मार्केट में, आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके, ताकि मैं जो मेरी सोच में चल रहा रेट वो मैं देखूं आपसे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। मेरे हिसाब से जो ये रेट अभी जो है इसका ये शायद मिलेगी 20 से 25 लाख में। और भाई देख लो, ये देखो जेसीबी का टायर, वो क्रेन का टायर भी हवा में आ गया। अब कैसे इसको रोकेंगे? हाँ वो पीछे से जेसीबी के सपोर्ट लिया गया है, जेसीबी ने पीछे से दबा दिया क्रेन का टायर। ये तो भाई बहुत भारी बस है ये।
हाँ भाई थोड़ा पीछे ही रहना आप सब लोग, नहीं तो पट्टा भी टूट सकता है, पट्टा टूट के आंखों में भी लग सकता है, ठीक है, है ना भाई, सेफ्टी भी तो जरूरी है। और ये कहाँ जा रहे हैं? अरे कहाँ जा रहे हो भाई, भैया जी कहाँ जा रहे हो? आराम से आराम से, और लड़ाई नहीं होगी जो इतना जल्दी जल्दी कूद के जा रहे हो, आराम से। हाँ पट्टा खींचो, एकता में बल है, दिखाओ भैया, देखो वाह, ऐसा लग रहा है सारा दारा मदार छपरा इन्होंने संभाल रखा है। हाँ बिल्कुल आराम से आराम से। और सबसे पहले यही कूद पड़े, नहीं दो एक और कूदे हैं, मुझे लगा सबसे पहले यही कूद गए। गड्ढे की गहराई लेने के लिए कितनी है, है कि नहीं। और ये देखो भाई, देख के डर लग रही है, कहीं ऊपर से एक भी मिट्टी की चट्टान गिरी ना भैया तो कैमरा खुद भी चले जाओगे, जल्दी से निकल आओ बाहर, ठीक है। ये देखो भाई, और अब क्या करें, भैया को भी ये सब अच्छा नहीं लगता, लेकिन सब्सक्राइबर भाई बोलते हैं तो करना पड़ता है, है कि नहीं। और भाई ये देखो बिल्कुल ऐसा लग रहा पहाड़, कम से कम पंद्रह से बीस फुट की ये खुद गया भाई। और पीछे से मुझे लग रहा है थोड़ी सी ऊपर है बस, पीछे से मुझे लग रहा है काट के निकालेंगे, है कि नहीं, पीछे से ऊपर लग रही है। और ये भाई ये किसका जूता गिर गया नीचे अंदर, देखना भैया किसका जूता है, निकाल के दे दो, नहीं तो बाद में ढूंढेंगे। नहीं नहीं जूता नहीं, इंसान भी खड़ा है वो भैया, एक दो दूसरे निकले थे ना, उन्हीं का मुझे लगा सिर्फ जूता ही जूता है। ये कहाँ जा रहे हो? अच्छा डिग्गी के अंदर, यहाँ पे डिग्गी होती है भैया, मैं आपको बता दूं तो आप भूल रहे हो जल्दीबाजी में, यहाँ पे डिग्गी होती है इन बसों की, शायद होती है कि नहीं होती, मेरे ख्याल से तो होती है। और हाँ भाई क्या स्पेस है भाई, देख लो भाई क्या स्पेस है भैया, पूरे सीधे खड़े हो गए, उसके बाद भी शायद एक बित्ते की जगह बाकी है अभी इनके सिर में और उस, उसके उसमें ट्रक से मतलब बस में टच होने से। और ये बस की चेचिस वगैरह भी देख लो भाई, ऐसी होती, मैं अभी देख लेता हूँ इसी बहाने कैसी होती नीचे से। और वैसे तो कभी झांकने कोई जाने नहीं देगा, ओ भाई ओ मरने जा रहा है क्या, ऐसे सारे बोलेंगे दूर से ही। और ये कहाँ जा रहे हैं भैया, आगे लगता है आगे वाली सीट पर एक बार आखिरी बार और आपको जो रिव्यू है वो कराने जा रहे हैं बस का कि कैसा है। और भैया का जूता देखो, अरे क्या कर रहे हो, चप्पल पहन के आ जाते हैं, पैर धुल लेते। ये तो है नहीं कि मिट्टी यहाँ की खराब है, पैर में लग गई तो स्मेल करेगी, गांव की देसी मिट्टी है भाई, चप्पल पहन के आना चाहिए था। चलो आखिरी बार आप थोड़ा रिव्यू करा दो बस का। और अरे क्या कर रहे हो, अच्छा हाँ टायर बराबर कर रहे, थोड़ा देख के, नहीं तो पराउठा हो जाओगे, समझे। आराम से, बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं करने का, आराम से करने का। टोपी वाले भाई, लाल वाले भाई, हाँ बहुत परेशान हो गए हैं, लगता है ठंडी का महीना है और इनके देखो गर्मी छूट रही है। क्या कर रहे हैं, ओहो ताकत आजमा रहे हो भी किससे, क्रेन से। तुमको क्या तुम्हारी पूरी टीम को टांग लेगी अकेले वो, है कि नहीं भाई। और ये देसी स्टाइल है ऊपर आने का।
और ये ऊपर आके कितना खुश हो रहे हैं, देखो ऐसा लग रहा है पुदीने का रस सबसे ज्यादा इन्हीं को मिल गया है कि नहीं। और अब तो सब कुछ हो चुका है, आखिरी बार बस का रिव्यू करा दिया गया है। अब बस कुछ ही समय की बात है, इसको इसमें मतलब जो गड्ढा है उसमें मट्टी डाला जाएगा और बस को पूरी तरीके से ढक दिया जाएगा। और यहाँ पे शुरू हो चुका है और आराम आराम से ऐसे, हाँ बस आराम आराम से, जेसीबी वाले भैया आराम आराम से हैं, जल्दबाजी नहीं करना, ऐसे आराम से डालते रहो। और पीछे क्या कर रहे हैं, गेम खेल रहे हैं क्या वो? नहीं नहीं ड्रोन चला रहे हैं, मुझे लगा गेम खेल रहे हैं। सारे देख रहे हैं कैसे का का पुदीने का रस मिल रहा है आपको भी, कुछ मिला 100 ग्राम 50 ग्राम? हाँ देखो आराम से। नहीं देखिए भाई ठंडी का माहौल है, पूरा सूरज डूब चुका है, भैया भी जैकेट में आ चुके हैं। और हाँ भाई आप भी Like का बटन दबा दीजिए। और गाइस आज की जो कॉमेडी वीडियो है वो यहीं पे समाप्त होती है। अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe भी नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, और Like नहीं किया तो प्लीज़ Like कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिर किसी नए टॉपिक के साथ, कॉमेडी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।